तो चलिए, जितने भी छात्र छात्राएं 2023 में बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए लेकर आ चुके हैं social science का काफ़ी सभी महत्वपूर्ण Subjective Question, जो कि आपको बहुत कम ये सभी आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है। बहुत कम लोग ये सभी क्वेश्चन को करवाते हैं जो सीधा आपका हूबहू बोर्ड एग्जाम में आता है, ठीक है। तो आप लोग को वही क्वेश्चन बताएंगे जो सीधा आपका बोर्ड एग्जाम में आएगा। तो ये सभी प्रश्न आप लोग के लिए जो भी 2023 में बोर्ड एग्जाम देंगे उनके लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा। तो आप लोग इस वीडियो में अंत तक बने रहेंगे और जो लोग अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेंगे ताकि आने वाले सभी आप लोग को वायरल वीडियो इसी प्रकार आपको पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए social science का आज स्टार्ट करते हैं हम Subjective Question, जो सीधा आपका बोर्ड एग्जाम में हूबहू आएगा, ठीक है। 100% आप लोग का दम आएगा हूबहू, अगर नहीं आएगा तो आप लोग आकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये सो, social science का आपका पेपर होने वाला है 16 February को बाबू, ठीक है। 16 February को social science का पेपर होगा, तो आप लोग एकदम गर्दा गर्दा मचा के आना एकदम एग्जाम हॉल में। तो चलिए आज के क्वेश्चन को हम स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग एकदम ध्यानपूर्वक ये सभी क्वेश्चन को आप लोग को एग्जाम हॉल में पढ़कर जाना होगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए क्या है social science का, जो कि काफी सभी महत्वपूर्ण एवं वायरल प्रश्न पत्र आप लोग के लिए साबित होगा। तो पहला क्वेश्चन है संसाधन किसे कहते हैं। तो संसाधन किसे कहते हैं बताइए आप लोग, जियोग्राफी का ये क्वेश्चन है। संसाधन किसे कहते हैं? तो जिस वस्तु के द्वारा मानव अपनी जरूरतों की पूर्ति करता है वो सभी संसाधन कहलाते हैं। क्या संसाधन किसे कहते हैं? तो जिस वस्तु के द्वारा मानव क्या करता है, अपनी सभी जरूरत को पूरा करता है, उसे हम लोग संसाधन कहते हैं। संसाधन भौतिक एवं जैविक दोनों हो सकते हैं, ठीक है। संसाधन कैसा हो सकता है? संसाधन दो प्रकार का होता है, भौतिक भी हो सकता है या जैविक भी हो सकता है, ठीक है, याद रखना। भूमि, मृदा, जल, खनिज जैसे भौतिक संसाधन मानवीय आकांक्षाओं की पूर्ति संसाधन बन जाते हैं, ठीक है। बस इतना आप लोगों को याद रखना है। और दो मार्क्स में ये सभी क्वेश्चन पूछा जाएगा और वहां पर दो मार्क्स में अगर इतना लिख देते तो आप लोग समझ लीजिए कि आप, आपका रिजल्ट बेटर होने वाला। तो बताइए संसाधन किसे कहते हैं? तो जिस वस्तु के द्वारा मानव की जरूरत को पूर्ति करता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? संसाधन बोलते हैं। और संसाधन कितने? तो दो प्रकार के होते हैं, भौतिक संसाधन और जैविक संसाधन, ठीक है। भूमि, मृदा, जल, खनिज जैसे भौतिक संसाधन मानवीय आकांक्षाओं के पूर्ति संसाधन बन जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जलोढ़ मिट्टी के बारे में आप लोग लिखना है कि जलोढ़ मिट्टी हम लोग किसको बोलते हैं और कहाँ कहाँ पाया जाता है जलोढ़ मिट्टी। तो जलोढ़ मिट्टी क्या है? तो देखिए यह, यह मृदा, यह जो मृदा है वो नदियों के द्वारा लाई जाती है, ठीक है। ये मृदा मतलब मिट्टी, यह जो मिट्टी है क्या है, नदियों द्वारा लाई जाती है। यह मृदा धान तथा गेहूं के दाल के लिए उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। क्या जो जलोढ़ मिट्टी होती है वो धान और गेहूं और दाल के लिए क्या होता है, सबसे काफ़ी ही महत्वपूर्ण होता है। इससे इसमें यहाँ पे धान, गेहूं, दाल ये सब उपजाने के लिए, ठीक है, उसके लिए काफ़ी ही इंपॉर्टेंट होता है। जलोढ़ मिट्टी कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो जलोढ़ मिट्टी बिहार में, पंजाब में, हरियाणा में, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल तथा केरल राज्य में मिलता है, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी कहाँ कहाँ मिलता है? तो आप लोग को बस इतना पॉइंट लिखना है कि जलोढ़ मिट्टी बिहार में मिलता है, पंजाब में, हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में, पश्चिम बंगाल में और केरल में। बस इतने, बस ये तीन पॉइंट में आप लोग लिखेंगे इसको कि यह मृदा नदियों के द्वारा लाई जाती है, यह मृदा तो धान, गेहूं, दाल के लिए उपयुक्त मानी जाती है और जलोढ़ मिट्टी बिहार के इस, इस, इस इसी स्टेट में पाया जाता है, ठीक। तो बस इतना आपको लिखना है, आपको दो मार्क्स लेना है, ठीक है। तो जलोढ़ मिट्टी के बारे में आप लोग को इतना लिखना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरित क्रांति किसे कहते हैं? काफी ही मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमेशा बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, हरित क्रांति किसे कहते हैं, इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग बस इसको आंसर देना है कि जिस पद्धति के माध्यम से कम भूमि में सिंचाई, उर्वरक, अत्याधुनिक मशीन द्वारा उत्तम बीज के द्वारा फसलों का उत्पादन किया जाता है, इस विधि को क्या कहते हैं? हरित क्रांति के नाम से जाना जाता है, ठीक है। जिस पद्धति के माध्यम से कम भूमि में सिंचाई, उर्वरक, अत्याधुनिक मशीन द्वारा उत्तम बीज के द्वारा फसलों का उत्पादन किया जाता है, मतलब वहाँ पे बहुत कम जमीन में बहुत कम सिंचाई करना है और बहुत कम जो वहाँ पे ऑटोमेटिक मशीन ये सब बहुत कम के द्वारा किया जाता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? तो इस विधि को हम लोग हरित क्रांति बोलते हैं, ठीक है। और उसके बावजूद वहाँ पे क्या होता है, उत्पादन अधिक होता है, उसी को हम लोग हरित क्रांति बोलते हैं, ठीक है। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत एम स्वामीनाथन के द्वारा सन 1970 में कब किया गया था? भारत में हरित क्रांति की शुरुआत तो 1970 ईस्वी में किया गया था, किनके द्वारा? स्वामीनाथन के द्वारा, ठीक है। कि दशक में शुरुआत किया गया था, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या था? फसलों के उत्पादन को बढ़ावा देना, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या हुआ, फसलों के उत्पादन को बढ़ावा देना क्या था, हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य था, ठीक है डियर। तो देखिए बस आपको इतना लिखना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विनिर्माण उद्योग किसे कहते हैं, ठीक है। विनिर्माण उद्योग किसे कहते हैं? तो आप लोगों को कैसे इसको डिफाइन करना है विनिर्माण उद्योग को? तो वह स्थान जहां विभिन्न स्थानों से, ठीक है, वह स्थान जहां विभिन्न स्थानों से कच्चे माल को प्राप्त करके जीवन उपयोगी वस्तुओं का निर्माण होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? विनिर्माण कहते हैं, ठीक है। विनिर्माण किसे कहते हैं? वह स्थान जहां विभिन्न स्थानों से कच्चे माल, ठीक है, हम लोग जैसे कच्चा माल को प्राप्त करते हैं और उसके उपयोग में लाते हैं, ठीक है। जैसे देखिए आप लोग गन्ना से चीनी बनता है, ठीक है, तो उसका कच्चा माल क्या हुआ, गन्ना हुआ, गन्ना से वहाँ पे आप लोगों के लिए उपयोग के लिए वस्तु बनाया गया चीनी, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, विनिर्माण उद्योग बोलते हैं, ठीक है डियर। समझ गए होंगे आप लोग सभी विद्यार्थी लोग, अगर समझ गए होंगे तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए फटाफट, क्योंकि आप लोग के लिए सभी मोस्ट वायरल क्वेश्चन प्रश्न साबित होगा, जो सीधा आपका बोर्ड एग्जाम में इसी तरह का प्रश्न आएगा और आप लोग सभी लोग इस क्वेश्चन को हल करके आएंगे। तो बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इटली के एकीकरण में किन्हीं तीन प्रमुख नेताओं के नाम लिखना है। इटली के एकीकरण में कौन कौन तीन आपको प्रमुख जो नेता थे उनका नाम लिखना है, ठीक है। तो कौन कौन थे? तो इटली के एकीकरण में किन्हीं तीन नेताओं का नाम लिखे थे, कौन कौन? तो मेजनी का और काउंट काबूर और गैरिबाल्डी। ये क्या था, इटली के एकीकरण में तीनों प्रमुख नेता थे, मेजनी, काउंट काबूर और गैरिबाल्डी। बस इस तीनों का नेता का नाम लिखना है, दो मार्क्स का ये क्वेश्चन रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या है, इटली जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया की क्या भूमिका थी, ठीक है। इटली जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया की क्या भूमिका थी, हिस्ट्री का काफी ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हिस्ट्री का ये सभी क्वेश्चन बताइए क्या है। इटली जर्मनी एकीकरण में ऑस्ट्रिया की क्या भूमिका थी, तो ऑस्ट्रिया की क्या भूमिका थी, तो इटली तथा जर्मनी एकीकरण में सबसे बड़ा बाधक ऑस्ट्रिया देश बन रहा था, ठीक है। इटली और जर्मनी के जब एकीकरण हुआ था तो सबसे उसमें बड़ा बाधक कौन था, तो ऑस्ट्रिया देश बन रहा था। यह देश दोनों देशों के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप करता था तथा राष्ट्रव्यापी आंदोलन को कुचलने में जनता को सहयोग करता था। अतः जर्मनी तथा इटली की एकीकरण में सबसे बड़ा बाधा के रूप में क्या था? ऑस्ट्रेलिया का योगदान था, ठीक है। किसका योगदान रहा था? तो ऑस्ट्रेलिया का योगदान था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कार्बोनरी क्या है? ये भी हिस्ट्री का क्वेश्चन है, तो बताइए कार्बोनरी क्या है? कार्बोनरी से आप लोग क्या समझते हैं? तो कार्बोनरी क्या होता है? तो कार्बोनरी एक गुप्त दल था, ठीक है। कार्बोनरी क्या था? ऑब्जेक्टिव में भी आएगा आपका। कार्बोनरी क्या था? तो कार्बोनरी याद रखना क्या था? गुप्त दल था, ठीक है, गुप्त गुप्त दल था जो राष्ट्रवादियों के द्वारा इटली में गठन किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तो राष्ट्रवादियों के द्वारा इटली में यह गठन किया गया था कार्बोनरी। इसका मुख्य उद्देश्य छापे मार के द्वारा राजतंत्र को नष्ट कर गणतंत्र की स्थापना करना था, ठीक है। इसका क्या मुख्य उद्देश्य था कि जितना भी राजतंत्र है उसको नष्ट करके गण, गणतंत्र की स्थापना करना था, जो सिर्फ मेजनी के इस दल के प्रमुख नेता थे, ठीक है। कार्बोनारी के जो नेता कौन थे, इस दल के नेता कौन थे? तो मेजनी थे, ठीक है, याद रखना। बस इस तीन पॉइंट को आप लोग को लिख कर आना है बोर्ड एग्जाम। हूबहू अगर लिखते हैं तो आप लोग समझ लीजिए आपको ना बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है। तो आप लोग सभी क्वेश्चन को एग्जाम हॉल में पढ़ के जरूर जाएंगे। बताइए रक्त एवं लौह की नीति क्या है? रक्त एवं लौह की नीति क्या है? ये तो आपसे ये भी पूछ सकता है, रक्त एवं लौह की अवलंबन नीति क्या है, ठीक है। तो बताइए रक्त एवं लौह की नीति का प्रतिपादन किसने किया था? तो बिस्मार्क ने किया था। बस याद रखना किसने किया था? तो बिस्मार्क ने किए थे। इस नीति के अनुसार सैन्य शक्ति को सहायता से जर्मनी का एकीकरण करना था। बताइए इस नीति के अनुसार क्या करना था? तो जितने भी सैन्य शक्ति थे उसके सहायता से जर्मनी को एकीकरण करना था, इसलिए रक्त एवं लौह की नीति को अपनाया गया था। तो ये बिल्कुल इसका सटीक एवं सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सतत विकास से आप क्या समझते हैं? जो सतत विकास है आप उससे क्या समझते हैं, ठीक है। सतत विकास से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो ऐसा विकास जो हमेशा जारी रह सके, टिकाऊ बना सके, ब-, बना रह सके, उसे हम लोग सतत विकास कहते हैं। किसको कहते हैं? तो ऐसा विकास जो हमारी जारी रह सके, टिकाऊ बना रह, रह सके, उसे हम लोग सतत विकास कहते हैं। सतत विकास में न केवल वर्तमान पीढ़ी बल्कि आने वाली पीढ़ियों का विकास का भी ध्यान रखा जाता है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? सतत विकास बोलते हैं कि नहीं जो वर्तमान पीढ़ी चल रही है उसका नहीं, उसके आने वाले पीढ़ी को भी हम लोग क्या विकास के बारे में सोचते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? सतत विकास बोलते हैं, ठीक है। तो नाइन का ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा विनिमय प्रणाली क्या है? बताइए मुद्रा विनिमय प्रणाली क्या है? तो मुद्रा विनिमय प्रणाली किसको बोलते हैं? तो वस्तु एवं सेवाओं का विनिमय जब मुद्रा के द्वारा किया जाता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? मुद्रा प्रणाली बोलते हैं, ठीक है। कोई भी वस्तु एवं सेवा का हम लोग जब विनिमय करते हैं कोई मुद्रा के द्वारा, ठीक है, मुद्रा के द्वारा, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? मुद्रा विनिमय, विनिमय प्रणाली बोलते हैं। बहुत ही इजी डिफिनेशन है, तो आप लोग इसको आसानी से लिख पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार कितने होते हैं? ठीक है, मौलिक अधिकार को आप लोग यहाँ पे लिखना होगा कि मौलिक अधिकार कितने होते हैं, ये भी दो मार्क्स का ही क्वेश्चन है। तो बताइए मौलिक अधिकार कितने होते हैं? तो मौलिक अधिकार देखिए यहाँ पे चार लिखा गया, समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शासन के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता के आधार। बस इस चार मौलिक आधार को लिखना है, ठीक है। मौलिक आधार कौन कौन होते हैं? तो समता के आधार, स्वतंत्रता का आधार, शासन के विरुद्ध अधिकार और धार्मिक स्वतंत्रता का आधार, ठीक है। भैया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखिए क्या है, श्रम का लैंगिक विभाजन क्या है, ठीक है, श्रम का जो लैंगिक विभाजन क्या है, श्रम का लैंगिक विभाजन क्या हो जाएगा, तो श्रम के लैंगिक विभाजन के अंतर्गत महिलाओं को घर के अंदर के सारे कामों को पूरा करना होता तथा पुरुषों को घर के बाहर के सारे कामों को सौंपा गया था। यही श्रम लैंगिक विभाजन। श्रम लैंगिक विभाजन क्या था कि जितना भी महिलाएं हैं वो घर के अंदर वाले सारे काम को करेंगे और जितने भी पुरुष हैं वो घर के बाहर वाले सभी काम को करेंगे, इसके लिए सौंपा गया था, तो इसी को नाम रखा गया श्रम का लैंगिक विभाजन, ठीक है। तो यही क्या है, ये श्रम का लैंगिक विभाजन कहलाता। तो बस आपको ये याद रखना है कि हाँ, महिलाओं को घर के जो अंदर काम करने के लिए दिया गया था और पुरुष को बाहर काम करने के लिए सौंपा गया था, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, तो श्रम एवं लैंगिक विभाजन बोलते हैं, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? चिपको, चिपको जो आंदोलन था उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देखिए निम्नलिखित यहाँ लिखा गया, पहला वन संपदा की सुरक्षा, वन जीव की सुरक्षा करना, मिल मालिकों के शोषण से मुक्त तथा पर्यावरण की सुरक्षा करना। ये चारों पॉइंट देखिए आपको क्या था, ये मुख्य उद्देश्य था चिपको आंदोलन से कि वन संपदा की हम लोग सुरक्षा करना होता है, वन जीव की सुरक्षा, मिल नागरिकों को शोषण से मुक्ति और पर्यावरण को सुरक्षा पहुंचाना, ठीक है। ये सभी चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए क्या है, दल बदल कानून क्या है, ठीक है। दल बदल कानून क्या है, अगर पांच नंबर में भी आता तो आप लोग इतना भी लिखेंगे तो आपके लिए सफिशियंट होगा। तो बताइए दल बदल कानून क्या होता है, तो विधायकों और सांसदों के दल बदल को रोकने के लिए संविधान में दल बदल संशोधन कानून बनाया गया। इस कानून के तहत कोई भी विधायक या सांसद जिस दल के प्रतिनिधि के रूप में चुने जाते हैं, यदि वह प्रतिनिधि अपने निर्वाचन वाले दल को छोड़कर नए दल में जाना चाहते हैं तो अपनी सीट गंवानी पड़ती है। यह दल बदल कानून भारतीय राजनीति में व्यापक भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के लिए दिशा में एक महत्वपूर्ण कानून के रूप में उभर कर आया, ठीक है। दल बदल कानून क्या है, तो जितने भी अगर सांसद और विधायक थे, ठीक है, सांसद विधायक थे, तो उनके लिए जो भी अगर दूसरा टीम में अगर जाना चाहते हैं कि नहीं हम इस गठबंधन को छोड़कर हम अगला में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या होता था, वो अपना सीट जो है उनका सीट वो गंवानी पड़ती थी, ठीक है, वो गंवानी पड़ती है। तो इसलिए यहाँ पे क्या गया था कि दल बदल कानून को लाया गया था, ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, हनोई समझौता कब और किन दो देशों के बीच हुआ था, बताइए। हनोई समझौता कब और किन दो देशों के बीच हुआ था? तो ये भी पूछ सकता है आप लोग से कि हनोई समझौता कब हुआ था, तो 1906 मार्च 1946 का ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन है। और किन के बीच हुआ था, तो फ्रांस और वियतनाम के बीच, ये भी आपको याद रखना होगा। तो यहाँ पे देखिए Subjective में कैसे लिखना है कि हनोई समझौता 6 मार्च, ठीक है, हनोई समझौता कब हुआ था, तो 6 मार्च 1946 ईस्वी को फ्रांस और वियतनाम के बीच हुआ था। किसके किसके बीच, तो याद रखना फ्रांस और वियतनाम के बीच हुआ था हनोई समझौता 6 मार्च 1946 के। इस समझौते के अनुसार फ्रांस ने वियतनाम को एक स्वतंत्र गणराज्य के रूप में स्वीकार कर लिया था, ठीक है, यही हनोई समझौता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त मतदान पत्र क्या है, ठीक है, गुप्त मतदान पत्र क्या होता है, बहुत सारे विद्यार्थी इसका नाम सुने होंगे, गुप्त मतदान पत्र क्या है, ठीक है। तो जब मतदाता गुप्त रूप से मतदान करती है तो वैसे मतदान पत्र को गुप्त मतदान पत्र कहते हैं। जैसे आप लोग सुने होंगे गुप्त दान सुने होंगे, तो इसी प्रकार गुप्त मतदान होता है कि वैसे मतदाता जो जो गुप्त रूप से मतदान करते हैं, ठीक है, मतलब किसी की मतलब किसी किसी को बताए हुए, मतलब अपने मर्जी से, ठीक है, वो गुप्त मतदान करती है, तो वैसे ही हम लोग मतदान पत्र को क्या बोलते हैं, गुप्त मतदान पत्र बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकतांत्रिक सरकार किसे कहते हैं हम लोग, ठीक है, लोकतांत्रिक सरकार किसे कहते हैं, वह सरकार जो जनता के द्वारा चुनी गई हो, ठीक है। लोकतांत्रिक सरकार क्या होता है कि जो जनता के द्वारा चुनी गई सरकार हो उसे हम लोग लोकतांत्रिक सरकार बोलते हैं, जो जनता के कल्याण के लिए कार्य करती है तथा जो अपने जनता को समानता प्रदान करते हैं उसे लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं। देखिए इसमें तीन पॉइंट है कि अगर जनता द्वारा वो चुनी गई सरकार हो और वो जनता के कल्याण के बारे में सोचती हो और जनता के समानता प्रदान करती हो, मतलब वो अपने से नीचा नहीं समझते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा और सही एवं सटीक आंसर सत्रह का यही होगा। तो आप लोग इसी तरह से आप लोग बोर्ड एग्जाम में लिख कर आएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, स्रोत के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? स्रोत के जो आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, तो देखिए स्रोत के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, याद रखना। पहला प्राकृतिक संसाधन होता है, दूसरा मानवीय संसाधन होता है। तो प्राकृतिक संसाधन क्या होता है, प्रकृति के द्वारा उपहार में मिले संसाधन प्राकृतिक संसाधन। देखिए आपको यहाँ से प्राकृतिक संसाधन से ही क्लियर हो रहा है कि जो प्रकृति द्वारा संसाधन मिलेगा उसी को हम प्राकृतिक संसाधन बोलेंगे, जो मानव द्वारा मानव द्वारा जो निर्माण किया हुआ संसाधन रहेगा उसको हम लोग मानवीय संसाधन बोलेंगे, ठीक है। तो बस आप लोगों को बस इतना ही आप लोगों को समझना है और बोर्ड एग्जाम में लिखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुद्रा क्या है, ठीक है, मुद्रा क्या है और इसका निर्माण कैसे होता है, मुद्रा क्या है और मुद्रा का निर्माण कैसे होता है। तो धरती का सबसे ऊपरी परत जहां पेड़ पौधे उड़ते हैं, ठीक है, मुद्रा सॉरी डियर मुद्रा नहीं है, मृदा है, ठीक है। मृदा मतलब क्या होता है, मिट्टी, ठीक है, मिट्टी क्या है और इसका निर्माण कैसे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए धरती का सबसे ऊपरी परत जहाँ पेड़ पौधे उड़ते हैं, मनुष्य खेती करता है, वो मृदा कहलाता है, ठीक है। मृदा क्या कहलाता है, तो जहाँ पे पेड़ पौधे उगते हैं, जो धरती का सबसे ऊपरी सतह होता है, जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, मनुष्य लोग खेती करते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मृदा बोलते हैं। अब जब बहुत दिनों के बाद पत्थर छोटे छोटे कणों में टूटते हैं, सड़ते हैं, तो मृदा का निर्माण होता है। मृदा का निर्माण कैसे होता है, क्योंकि बहुत सारे छोटे छोटे कण छोटे छोटे पत्थर जो होते हैं कण में टूट के वो क्या होता है, सड़ जाते हैं, बहुत सारे कागज भी ऐसे सड़ जाते हैं, तो वही से मिलकर क्या होता है, मृदा का निर्माण होता है, ठीक है। तो यही आपका निर्माण कैसे होता है लिखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जल चक्र किसे कहते हैं, ठीक है, जल चक्र आप किसे कहते हैं, तो जल चक्र किसे कहते हैं, तो जल का जल को जल बाष्पीकरण के द्वारा आसमान में जाते हैं, उसके बाद बादल बन जाते हैं, संघनित होकर वर्षा जल के रूप में धरातल पर आते हैं, इसी जल के चक्रण को हम लोग क्या बोलते हैं, जल चक्र कहते हैं, ठीक है। जल चक्र मतलब वो क्या हुआ, रिसाइकिल होता है जल, ठीक है, मतलब जल जल को हम लोग क्या रखते हैं, देखते हैं, और धूप में रखेंगे तो वो क्या होता है, बाष्प बन के उड़ जाता है, वो क्या होता है, बादल में जाकर वहाँ पे क्या होता है, तो बादल बनता है, फिर वही क्या होता है, वही संघनित होकर क्या होता है, हम लोग वर्षा पड़ता है, ठीक है। तो यही क्या होता है, फिर देखिए वर्षा पड़ेगा तो फिर ये बाष्प बन के फिर ये बादल बनेगा, फिर वर्षा होगा। तो इसी साइकिल को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जल चक्र कहा जाता है, ठीक है। तो इसी को हम लोग जल चक्र बोलते हैं। तो ये सभी क्वेश्चन आप लोग आसानी से आप लोग को समझ में आ गया होगा, तो आप लोग एक लाख जरूर कर देंगे और अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कर देंगे। तो देखिए आज के वीडियो के लिए यही, जो कि आपके लिए social science का सब्जेक्ट का काफी सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, दो मार्क्स का क्वेश्चन, तो आप लोग इसको जरूर पढ़ के बोर्ड एग्जाम में जाना है।
और बता दें कि आप लोग अगर सभी सब्जेक्ट का अगर पीडीएफ पाना चाहते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो भी बोर्ड द्वारा नोटिस आता है, न्यूज़ आता है और आप आंसर की भी पाना चाहते हैं तो आप लोग को गूगल पे सर्च करना होगा Justwell Education, ठीक है। आप लोग गूगल पे सर्च करेंगे Justwell Education, आप लोग वहाँ पे सारे कंटेंट आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग वहाँ से पढ़ पाएंगे और डाउनलोड कर पाएंगे। तो ठीक है, तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।